नमस्कार शुरुवाज जी नेचर पेथी में आज आपका एक बार फिर तिस्वागत है आज हम बात करने जा रहे हैं कि नारियल जो नारियल होता है वो और उसका पानी या उसके अंदर के गिरी इवन यह मान के चलिए कि अगर सूखा नारियल ने तो उसके ऊपर का छिलका इस सारी चीजे लाबदायक है आपको ऐसी डिटी की शिकायत है आपको लगता है कि आपको जलन हो रही है तो आप सुवे सुवे नारियल पीजिएगा नारियल का पानी पीने से आपको फायदा ही ह आएगी आपके चेहरे पर चमक आएगी आपका डाइजेशन सिस्टम बिल्कुल दुरुस्त रहेगा और अगर आप उसकी गिरी खाते हैं तो वह भी आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि उसके अंदर अपने आप में एक ऑईल होता है जो आपकी बॉड़ी के जाता है जिससे आपके घुटने अच्छे और मजबूत रहते हैं आपको चाहिए कि आप नारियल का तेल जो है तेल भी निकलता है नारियल का उस तेल को आप उससे मालिश करते हैं अपने सिर की तो आपके बाल घरे लंबे और सुन्दर होते हैं अक्सर आप देखते हैं कि खाने में इस्तिमाल कर सकते हैं पीने में इस्तिमाल कर सकते हैं इवन सुखा नारियल है और उसकी उपर की जटाएं हैं और आप ऐसे एरिये में रहें जहां मच्छर बहुत आपको परशान कर सकते हैं तो आप उसको लगा कर उसका धुआ करेंगे तो उससे मच्छर भी भाग जाते हैं तो नारियल पानी या नारियल या नारियल का तेल पर्टिकुलर बहुत सी चीजों में काम आता है, इसको आप इस्तेमाल करें, ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, कुछ लोग क्या करते हैं, इसकी गिरी बना लेते हैं, छोड़े छोड़े नारियल काट कर खा लेते हैं, वो भी अच्छा है, वो कच्छा नारियल है, कच्छी गिरी भी आत तो आप इस नारियल का आनंद लीजिएगा हम तो यह आपकी शरीर के लिए आपकी हैल्थ के लिए बहुत अच्छा है और इस नारियल को आप पानी के इस्तिवाल में कीजिए आपके अंदर पानी की कमी नहीं होगी आपका डैशनल सिस्टम सही रहेगा आपकी पाचन क्रिया से रहेगी आपका खाना पचे प्रफर्ली आपके चेहरे पर कांती आएगी इतने सारे कुण है नारीयल के पानी में और नारीयल का ते लगाते तो सिर आपका अच्छा रहता है आपके भाल अच्छे रहते हैं आप खूबसूरत दिखते हैं तो यह सारी जानकारी का मजा के रिवाद बहुत शुक्रिया थैंक य। वेरी मुच थैंक य।